जै बाबखी आज की कक्षा में एक बहुत सुन्दर विशे आया कि इस प्रमान्द में जो भी कुछ उत्पन है जो भी कुछ रज्जा हुआ है सब माता आदिशक्ति से निर्मित है तो माता आदिशक्ति की व्यक्या व्यक्यान और उनके बारे में बोलना बहुत बड़ा माता आदिशक्ति और गुरु मराज को हम सत्सत परनाम करते हैं जै माता के जै बाबा के सुनिये उस अच्ट भुजा महादेवी का भी ध्यान करेंगे जो आपके भाव से आपके बेना ये ना शरीर ना जियों ना जनम गुज भी नहीं माते आपके बेना इग्यान भी नही आपके बेना पिता भी नहीं क्योंकि पिता मेरे पिता को तो आपने बनाया मुझे जनम देके पिता तो तब ही बने मुझे पुत्र बना तो हे भावाने हे जगदंबा असीम करपा अपने गरब में ही रखना मुझे अपने गरब में ही रखना मुझे श्रक्षित रखना जगा पे रखना कि मेरे भाओं में सुन्दरता रहे और मास बिधाता कि दया करपा में रहूं।